मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और फिर बेल आइकन पे क्लिक करें मेरे लेटेस्ट विडियोस को देखने के लिए हेलो फ्रेंज, मैं हो कुनाल और आप देख रहे हैं मिक्स्टेइनमेंट आज के विडियो में मैं बात करूँगा जल्द ही आने वाली इंडिया श्वी लंका क्रिकट सीरीज के बारे में इस सीरीज में तीन टेस्ट मैच, तीन वंडे मैच और तीन T20 मैच खेले जाएंगे ये सीरीज शुरू होगी 16 नॉवंबर को और 24 दिसेंबर को इस सीरीज का आखरी मैच खेला जाएगा तो आएए इस सीरीज के पूरे शेडियूल पर नजर डालते हैं इस सीरीज की शुरूआत होगी पहले टेस्ट मैच के साथ जो खेला जाएगा 16 से 20 नॉवंबर तक इडिन गार्डन स्टेडियम कॉलकता में इस मैच का लाइब टेलिकास शुरू होगा सुबह 9 बजे से दूसरा टेस्ट मैच केला जाएगा 24 से 28 नॉवंबर तक वी सीए स्टेडियम नागपूर में ये मैच शुरू होगा सुबह 9 बजे से इस सीरीज का तीसरा और आखरी टेस्ट मैच केला जाएगा 2 डिसेंबर से 6 डिसेंबर तक फिरोशा कोटला स्टेडियम डली में और ये मैच भी शुरू होगा सुबह 9 बजे से अब बात करते हैं वंडे सीरीज के मैच इसके बारे में इस सीरीज का पहला वंडे कहला जाएगा 10 डिसेंबर को HPCA स्टेडियम धर्मशाला में ये मैच शुरू होगा दोपहर के डेड़ बजे से दूसरा वंडे मैच खेला जाएगा 13 डिसेंबर को PCA स्टेडियम मोहाली में ये मैच शुरू होगा दोपहर के डेड़ बजे से तीसरा वंडे खेला जाएगा 17 डिसेंबर को VDCA Cricket Stadium विशाखा पटनम में ये मैच भी दोपहर के डेट बजे से खेला जाएगा तो वंडे सीरीज के तीनों मैच डे नैट मैच होंगे और आखिर में बात करते हैं T20 सीरीज के मैच इसके बारे में T20 सीरीज का पेला मैच खेला जाएगा 20 डिसेंबर को 12 बती स्टेटम कटक में ये मैच का टैलिका शुरू होगा शाम 7 बजे से दूसरा T20 मैच खेला जाएगा 22 डिसेंबर को Polkar Stadium इंद ओर में ये मैच शुरू होगा शाम के 7 बजे से तीसरा T20 और इस सीरीज का आखरी मैच केला जाएगा 24 डिसेंबर को वांखेडे स्टेडियम मुंबई में ये मैच भी शुरू होगा शाम के 7 बजे से तो इस सीरीज में कुल मिलाकर 9 मैचेस केले जाएंगे क्रिकेट फैंस तो यही उमीद करेंगे के उन्हें कुछ क्लोज और अच्छे मैचेस देखने मिलें पर श्वी लंका टीम के फॉर्म को देखते हुए ऐसा होना मुश्किल लग गाए तो फ्रेंज आज के लिए बस इतना ही वीडियो को देखने के लिए आपका शुक्रिया अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेर और कमेंट ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें क्रिकेट से जुड़े हुए वीडियो के लिए बाई बाई